नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में ते चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी ख़वरों को जानते हैं चारा घुटाला मामले में सजा काट रहे राजद सुप्रीमो लालु प्रसाद यादव की जमानत पर जारकंड हाई कोट में चार मार्च को सुनवाई होगी पता दे कि CBI की विशेश अदालत ने लालु प्रसाद को 5 साल की सजा देने के साथ ही 60 लाग का जुर्माना भी लगाया था होली से पहले लालु की जमानत की उमीर अब पाटी के कारकरता लगाया बैठे हैं ऐसे में सुकरवार को जारकंड हाई कोट में होने जा रही है सुनवाई पर अब सब की नजरे ठीकी हुई है चारा गोटाले के डोड़ंडा कोसागार मामले में लालु यदव सजा काट रहा हैं इस याजिका में लालो की उम्र और बीमारियों के हवाला भी दिया गया था जारकंड हाई कोट ने जमानत याजिका को स्विकार करते हुए चार मार्च को सुनवाई की थी निर्धारित की है बिहार विधान परिसद चुनाव की घोसना चार अप्रेल को होगी इस्थानिया निकाय वाली सीटों के लिए चुनाव बिहार विधान परिसद चुनाव को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है इस्थानिय निकाई कोटे से विधान परिशत की जिन 24 सीटों पर चुनाव होना है उसकी तारिकों का एलान हो गया है चुनाव आयोग में 4 अप्रेल को मद्दान की तारिक तै की है नौ मार्च को विधान परिशत चुनाव के लिए अधि सूचना जारी हो जाएगी इसके साथ है नमांकन की प्रक्रिया भी सुरू हो जाएगी उमिदवार अपना नमांकन 16 मार्च तक करा पाएंगे जबकि नमांकन पत्रों की जाँच 17 मारच को होगी 21 मार्च तक नाम वाप लिए जा सकेंगे चार अप्रेल को मद्दान का दिन रखा गया है सुभा आठ से साम के चार बजे तक वोटिंग होगी विधान परिसद चुनाव के लिए मदगन्ना साथ अप्रेल को होगी आपको बता दे कि पहले से ही उमिद जताई जा रही थी कि पांच राज्यों में वि के सहरी चेतर में 31 मार्ज के बाद डीजल से चलने वाले तीपहिया वहन यानि की आटो के परिचालन पर रोक लगा दी जाएगी परिवहन विभाग के बजट में बिहार स्वच इंदन योजना 2019 के अंतरगत पटना नगर निगम, दानापूर, खगोर और फुलवारी सरीप नगर परिशत चेतर की सीवा में डीजल चालित आटो का परिचालन बंद हो जाएगा। प्रदोसन की वज़ा से पटना नगर निगम, दानापूर, फुलवारी सरीप और खगोर में 15 वर्ष से अधिक पुराने वाहनों के चलाने पर रोक लगा दी गई थी। अधालत के आदेश के बावजूद, पीपी को अब तक पद पर बहाल क्यों नहीं किया गया है। विधी विभाग के संयुक तसचीव को नोटीस जारी करते हुए उनसे स्पस्टिकरन मांगा था। कोट का कहना था कि विधी विभाग के संयुक तसचीव उमेश कुमार सर्मा को खुद पहल करनी चाहिए थी। पटना हाई कोट के आदेश का पालन करना चाहिए था। इस मामले पर आगे की सुनवाई दस दिनों के अंदर की जाएगी। CMIE की रिपोर्ट में खुलासा बिहार के सहरों में गाओं से ज़्यादा बेरोजगारी सामने आई ये वजह। आज फिजदी है जबकि सहरों में 17.1 फिजदी बेरोजगारी है इसका मतलब ये है कि काम पाने के योग 100 लोगों में से 17.1 और 1000 में 171 लोगों को काम नहीं मिल रहा है। लोगों को काम मिलने में तेजी आ रही है। क्रामिन इलाकों में मनरेगा जैसी योजनाओं के कारण केती के साथ ही बाकी रोजगार भी लोगों को मिल रहा है। बेगुसराय रेलवे इस्टेशन की बदलेगी सूरत रेल लैंड डेवलप्मेंट ऑथोरीटी ने किया सर्वे। चार सदस्य टीम के दौरा सर्वे कारी किया गया। बिहार के बजट में महिलाओं की सुविधाओं का भी जिक्र जानिय नितीज सरकार से क्या मिली सौगात। बिहार सरकार ने नए वित्य वर्च 2022 के लिए 2,37,691 करोड रुपईये का नया बजट पेश किया। डिप्रिसियम सवित मंत्री तारकिसोर प्रसाद ने विधान मंडल के दोनों सद्रों में इसे प्रस्तूत किया। के तरप से वजट पेश करने के दोरान वित्य विभाग का जिम्मा समाले तारकिसोर प्रसाद ने बताया कि सरकार ने महिलाओं की सुविधाओं का भी विसेश खयाल रखा है। सरकार 2022-23 में महिलाओं, बच्चो, बुजुर्गो, अल्परसंखको व अन्य वांचित सभी वर्गों के कल्यान के लिए कुल 12,375 करोड रुपईये खर्च करेगी पोसाहार योजना के तार्थ आंगनवाडी के माधम से 6 मा से 6 वर्स के सामायन कुपोसित, अतिकुपोसित, बच्चो व गर्बवती को पूरक पोसाहार दिया जा रहा है। सरकार ने बताया कि 2021-22 योजना के तार्थ 27.28 लाग बच्चो को पका भोजन, 23.32 लाग बच्चो के लिए टेक होम रासन तथा 10.52 लाग गर्बवती एवंग धात्री महिलाओं को टेक होम रासन दिया गया है बिहार के केंद्रिय विद्धालयों में एडमिसन बड़े बदलाव के साथ सुरू जानिये किन वच्चो को मिलेगी प्राथमिक्ता। केंद्रिय विद्धालय संगठन ने कक्चा एक में नमांकन के प्रक्रिया में महत्पुन बदलाव किया है। कर सकते हैं बिहार के पारस अस्पिताल में लीवर का सफल ऑप्रेशन सिर्फ 35 लीवर पर जिन्दा है कैंसर पीडित महिला डॉक्टरों का दावा यह बिहार का पहला मामला राजधानी पटना इस्थित पारस हमराय होस्पिटल के डॉक्टरों को बड़ी सफलता मिले है यहां प्रतिसत खराब हो चुका था पीति की थैली में हुए कैंसर के कारण लीवर ने काम करना बंद कर दिया था डॉक्टरों की टीम ने 6 गंटे के ऑप्रेशन के बाद महिला का 70 प्रतिसत लीवर काटकर निकाल दिया अब मात्र 30 प्रतिसत लीवर पर महिला जिन्दा है पारस जा रहा है कि मोतिहारी की रहने वाली 65 वर्षय रजिया खातून को पिति की थैली का कैंसर था कैंसर के कारण लीवर भी प्रभावित हो गया था लीवर के दाय भाग में खुन के सप्लाई एवंग पित की नली को भी अपनी चपेट में ले लिया था डॉक्टरों का कहना है कि 60-70 परतिसत लीवर पूरी तरह से खराब हो गया था सिपाही बहाली में फरजी वाड़ा अपनी जगा दूसरे को बैठा कर दी लिखित परिक्षा फिजिकल टेस्ट हुआ तो पकड़ी गई बिहार में चल रही सिपाही बहाली में दो फरजी महिला अप्यार्थियों को पकड़ा गया है दोनों ही परिक्षार्थियों ने स्विकार किया है कि सिपाही बहाली के लिए हुई लिकित परिक्षा में अपनी जगा दूसरे को बीठा आया था सिपाही बहाली परिक्षा में सुक्रवार को चल रही सारीरिक दक्षता परिक्षा में दो महिला अभ्यारतियों को उनके खिलाब प्राथम की दर्ज कर पुलीस ने हिरासत में भेज दिया पतादे की बिहार में चल रही सिपाही बहाली सारेरिक दक्षिता परिक्षा के दौरान पटना हाई स्कूल के मैदान पर दोनों आवे दिकाओं के अंगुली के निसान नहीं मिले सक होने पर उनसे पुष्टाज की गई पुष्टाज में दोनों ने फटजी तरीके से लिखित परिक्षा पास होने के बाद स्युकार की आज के सुर्क्यों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को और साथ इसाथ वीडियो अगर पसंद आए लाइक पमेट शेयर करना ना भूले